Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो काफ़ी बड़ी और बिग अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए है, क्योंकि यंग फेलो की तरह ही आपकी एक फेलोशिप आई है और जो आपकी चीफ मिनिस्टर फेलोशिप के नाम से ऑल इंडिया से आप अप्लाई कर पाओगे। और एक्सपीरियंस मांगा है, बट अगर आपने कोई इंटर्नशिप, अप्रेंटिस और कुछ भी करा हो वो भी आपका एक्सपीरियंस में काउंट होने वाला है। तो काफ़ी अच्छी आपकी अपॉर्चुनिटी है। मंथली जो आपका स्टाइपेंड है वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड के करीब आपका है और ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाओगे। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं, क्योंकि इस फेलोशिप में आपका सिलेक्शन प्रोसेस के साथ आपका सिलेबस भी दिया हुआ है, क्या क्या आपसे पूछेंगे ये एग्जाम में, सब कुछ इन्होंने डिफाइन किया है। तो बात कर लेते हैं आपकी the chief minister fellowship programme offer the youth an opportunity to be a part of government. ठीक है, तो क्वालिफिकेशन क्या है वो देख लेंगे, एज लिमिट क्या है उसके बाद कर लेंगे वीडियो में। तो कंप्लीट वीडियो देख लेना, वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दो पहले ही, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, और बाकी वीडियो अपने दोस्तों से शेयर कर दो, सब अप्लाई कर पाए, क्योंकि पोस्ट काफ़ी ज़्यादा इस पर रहने वाली है, तो सब तक शेयर कर देना। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी हम इसमें क्वालिफिकेशन की, या सबसे पहले बात करते हैं नेचर क्या है, क्या ये फेलोशिप है, क्या आपको इसमें करना है, उसकी बात कर लेते हैं। तो सीधी सी बात है, जो आपकी फेलोशिप है वो आपकी एक साल की रहने वाली है। ठीक है, और एक साल की फेलोशिप रहने वाली है और आप काम क्या करोगे, अगर आपका सिलेक्शन होगा तो फेलो विल बी अपॉइंटेड जो होंगे आपका वो होगा office of specific authority, government के जो ऑफिस होंगे जैसे डिस्ट्रिक्ट और कलेक्टर ऑफिस है, चीफ एग्जीक्यूटिव यूएन ऑफिस के हो गए, commissioners, secretariats in government, managing directors, इनके अंडर आप यहाँ पर काम करने वाले हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों की क्या है पोस्टिंग इन्होंने रखी है की होगी। देखो जो, जो बाकी जो पहले के हैं, किसी की हुई है महिला आर्थिक विकास में ज्वाइनिंग, किसी की कोल्हापुर म्यूनसिपल, किसी की आपकी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑफिस, तो अलग अलग जगह आपकी जो है ये पोस्टिंग होगी इस फेलोशिप के अंदर। और आपकी इसमें फेलोशिप में ज्वाइनिंग से पहले आपकी ट्रेनिंग होगी आईआईएम और आईआईटी के अंदर आप ट्रेनिंग लोगे, ट्रेनिंग के बाद आप अपना जो है वर्क शुरू करोगे। अब क्वालिफिकेशन की बात करूँ मैं एज लिमिट क्वालिफिकेशन की, तो चीफ मिनिस्टर फेलो 2023 के लिए जो क्राइटेरिया है, आपकी जो मिनिमम एज है वो 21 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी 26 ईयर होनी चाहिए फॉर्म भरने तक। यानी कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो थ्री थ्री नाइनटीन नाइन्टी सेवन से थ्री थ्री टू थाउजेंड टू के बीच अगर है तो आप इस फेलोशिप में अप्लाई कर सकते हो। और सेकंड चीज़ क्या है, the candidate should be graduate from any discipline, किसी भी स्ट्रीम से अगर ग्रेजुएशन किया है तो अप्लाई कर सकते हो, बट ग्रेजुएशन में आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना मैंडेटरी है। ठीक है, और प्रेफरेंस उन्हें मिलेगी जो हायर एजुकेशन यानी कि मास्टर्स, एम फिल, पीएचडी की होगी, उन्हें प्रेफरेंस देंगे। बाकी मिनिमम ग्रेजुएशन इसकी सिक्सटी परसेंट जो है वो क्वालिफिकेशन है। और the candidate should possess at least one year का आपके पास फुल टाइम का एक्सपीरियंस होना चाहिए, किसी भी जगह पे काम किया हो वन ईयर का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए।
साथ में अगर आपने फुल टाइम इंटर्नशिप करी है, अप्रेंटिस करी है, आर्टिकलशिप करी है या कोई भी प्रोफेशनल कोर्स का पार्ट रहे हो तो वो भी आपका काउंट होगा एक्सपीरियंस में ही। ये फिर आपने अपना खुद का बिजनेस किया है, एंटरप्रेन्योरशिप करी है, एम्प्लॉयमेंट रहे हो तो भी वो आपका एक्सपीरियंस में काउंट होने वाला है। और साथ में क्या है, ये फेलोशिप है कहाँ से आपकी? चीफ मिनिस्टर फेलोशिप जो आपकी महाराष्ट्र मुंबई से आपकी फेलोशिप है। तो साथ में इसमें लिखा हुआ है कैंडिडेट अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो शुड रीड एंड लिखा है should write and read and speak Marathi language आपको आनी चाहिए। साथ में आपको नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश की इसे फिल करने के लिए एप्लीकेशन, और साथ में आपको कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए। फेलोशिप आपकी वन ईयर की रहने वाली है। और साथ में आपको स्टाइपेंड वगैरह क्या मिलेगा उसकी बात कर लेते हैं। स्टाइपेंड इतना है, कहाँ पर आपका स्टाइपेंड है, क्योंकि स्टाइपेंड देखेंगे क्या क्या आपको मिलने वाला है इसके अंदर। तो जो स्टाइपेंड आपको वो I think आपको सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ तो आपको पर मंथ स्टाइपेंड मिलेगा। साथ में आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो मिलेंगे वो आपको ट्रैवलिंग अलाउंसेस भी इसमें दिया जाएगा। टोटल आपको जो मंथली स्टाइपेंड होगा वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड आपका रहने वाला है। बाकी इसमें अकोमोडेशन आपको नहीं मिलने वाला है। इसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस है आपकी वो दो स्टेज में होगी। स्टेज वन में आपका ऑनलाइन, स्टेज वन में दो पार्ट हैं इसमें। पार्ट वन में आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, पार्ट टू में आपका online on the basis of highest mark short listing. जितने भी बच्चे एग्जाम देंगे पार्ट वन में ऑनलाइन टेस्ट, तो पार्ट वन में आप ऑनलाइन पेपर दोगे, उसके बाद पार्ट टू क्या होगा, आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी। तो जो आपके टोटल दो सौ दस बच्चे, टू हंड्रेड टेन कैंडिडेट जो है शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे ऑनलाइन टेस्ट के बेसिस पर, ठीक है। उसके बाद सेकंड स्टेज होगी जिसमें तीन पार्ट रहेंगे आपके। फर्स्ट में आपको जो बच्चे शॉर्ट लिस्टेड होंगे पहले पार्ट में दो सौ दस बच्चे, वो जो हैं वो अपना ऐसे अपलोड करेंगे ऑनलाइन, ऐसा होगा। साथ में उसके बाद क्या होगा, इंटरव्यू होगा पार्ट टू में, और उसके बाद जो है वो फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी। तो टोटल जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो सिक्सटी कैंडिडेट की आएगी, टोटल साठ बच्चों की मेरिट लिस्ट आएगी। और जो आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा वो एम सी क्यू बेस्ड रहने वाला है। और मीडियम क्या रहेगा टेस्ट का, मीडियम मीडियम तो टेस्ट will be English, ठीक है। टेस्ट का मीडियम आपका इंग्लिश रहेगा। और बाकी मराठी में भी आप क्वेश्चन देख सकते हो। एक घंटे का आपका पेपर होगा पार्ट वन, जिसमें फिफ्टी क्वेश्चन जो होंगे वो जनरल नॉलेज के होंगे, जिसमें आपसे current affairs, general knowledge, social issues and economics with regard to Indian and Maharashtra के अकॉर्डिंग आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ में टेन मार्क्स की आपकी इसमें रीजनिंग रहेगी और टेन मार्क्स की इंग्लिश रहेगी, जिसमें सेंटेंस फॉर्मेशन ग्रामर होगा। साथ में पाँच नंबर के आपको मराठी लैंग्वेज भी पूछी जाएगी। और I T information technology ten marks की होगी, जिसमें आपको Windows seven, M S Office two zero one zero and internet. साथ में फिफ्टीन मार्क्स आपका मैथमेटिक्स यानी क्वांट होगा, जिसमें data interpretation, arithmetic, algebra and basic geometry आपके रहने वाली है। उसके बाद आपका जो पार्ट टू यानी कि ऐसे है, उसमें आपको ऐसे करने हैं दो सौ दस क्या है, जो दो सौ दस बच्चे सेलेक्ट होंगे इसमें वो तीन ऐसे लिखेंगे। और जो ऐसे हैं आप वो आप मराठी, हिंदी और इंग्लिश किसी भी Topic of essay will be covered candidate through email and website, ठीक है। तो आपका जो ऐसे है वो आप मराठी में लिख सकते हो, चाहे आप वो हिंदी में लिख लो, चाहे आप वो इंग्लिश में लिख लो, तो ऐसे आप किसी चीज़ में भी लिख सकते हैं। साथ में क्या, ओनली दो shortlisted candidate who have submit three essay call for the interview, जो तीन ऐसे सबमिट करेगा उसके बाद ही उसको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, ठीक है। और फाइनल सिलेक्शन क्या होगा, marks will of online test, आपको हंड्रेड में से कितने मार्क्स मिले, ठीक है, प्लस आपके एसे के मार्क्स, प्लस आपके इंटरव्यू के मार्क्स और आपके पोस्ट ग्रेजुएशन और प्रोफेशनल डिग्री के पाँच मार्क्स आपको दिए जाएंगे। इसके बाद आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। List of selected sixty candidate and waiting list of fifteen candidate will be publish. साठ बच्चे ये सिलेक्ट करेंगे, साथ में पंद्रह को ये वेटिंग भी देंगे। ये सारा इन्होंने लिख दिया यहाँ पर। और साथ में और चीज़ आप नोट पढ़ लेना, क्या क्या नोट है आप इसमें। आपका फॉर्म आपका ऑनलाइन भरना है, ऑनलाइन फॉर्म भरने में आपको फीस भी देनी पड़ेगी, ये बात याद रखना, फाइव हंड्रेड रुपी आपकी फीस से ऑनलाइन फॉर्म जब भरोगे आप, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका ऑनलाइन फॉर्म की जो डेट है वो सेवन्थ फरवरी से स्टार्ट हो गई है, लास्ट डेट आपकी सेकेंड मार्च रहने वाली है। और आपको फॉर्म भरने के लिए फाइव हंड्रेड रुपये जो है वो फीस सबमिट करनी पड़ेगी, साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। और साथ में और बाकी तो कोई चीज़ इसमें ऐसी है नहीं। और आपकी ट्रेनिंग होगी I M I I T Mumbai, I M Nagpur में आपकी ट्रेनिंग ली जाएगी, जिसमें आपको सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। सब कुछ यहाँ पर है। आप यहाँ पर वेबसाइट में आओगे तो आप साइन इन करके जा सकते हो। अगर आप नए हो इस वेबसाइट में तो आपको क्रिएट अकाउंट करना पड़ेगा। बाकी अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि फॉर्म कैसे बनना है, क्या चीज़ होने वाली है इसमें, तो यहाँ पर एप्लीकेशन इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं जिसमें लिखा है कि कैसे आप फॉर्म यहाँ पर भर सकते हो, सब कुछ इन्होंने लिखा है, ठीक है। अब देखो क्या है, सात फरवरी से आपका दो मार्च तक आपके जो है वो क्या चलेंगे, आपके एप्लीकेशन फॉर्म चलेंगे। तीन मार्च को आप मॉक टेस्ट दे सकते हो, तीन से पाँच मार्च के बीच आप प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो ऑनलाइन क्वेश्चंस के। उसके बाद चार पाँच मार्च के या छः मार्च को आपका जो है वो ऑनलाइन पार्ट वन का टेस्ट लिया जाएगा। टोटल चीज़ें इन्होंने यहाँ पे मेंशन कर दी है, काफ़ी अच्छी बात है, सब कुछ इन्होंने मेंशन किया हुआ है, मॉक टेस्ट पे आपको दे रहे हैं। तो चीफ मिनिस्टर फेलोशिप महाराष्ट्र दो हज़ार तेईस, वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए आपको लिखा हुआ आ रहा है। लास्ट डेट दो मार्च है, साथ में एप्लीकेशन ओपन हो चुके हैं और सब कुछ लिखा हुआ आ रहा है। एज इक्कीस से छब्बीस साल आपको चाहिए, ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट आपकी होनी चाहिए, तो आप अप्लाई कर सकते हो ऑल इंडिया से। कंप्लीट डिटेल मैंने आपको दे दी है, बाकी कोई भी क्वेरी होगी तो कमेंट में पूछ लेना। बाकी वीडियो को लाइक करो, वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। डिस्क्रिप्शन में वीडियो के लिंक है टेलीग्राम का और इंस्टाग्राम का, उसको ज्वाइन कर लो। बाकी जल्द मिलते हैं अगली वीडियो, अब तक के लिए थैंक यू।